हलो फ्रेंट्स आज हम बात करेंगे मेडिशनल प्लांट यानी अजवाइन के पौधे के बारे में जिसको लेकर लोगों में बहुत सारी भ्रांतियां हैं जिसे हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे और साथ ही इस प्लांट की पूरी डीटेल हम आपको इस वीडियो में देंगे वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारे आने बाले वीडियो आपको टाइम पर मिल जाएं ये सामने जो पौधा दिख रहा है सबी लोगों को लगता है ये अजवाइन का पौधा है नरसी वाले भी इसको अजवाइन का पौधा ही बता कर बेशते हैं और जब आप लोग खरीदने जाते हैं तो इसे अजवाइन के पौधे की नाम से ही मांगते हैं कि आप अजवाइन का पौधा दे दीजे तो नरसी वाला आपको ये पौधा दे देता है आपको जानकर हैरानी होगी कि यह अजवाइन का पौदा नहीं है, सिर्फ इसमें अजवाइन की जैसी खुसबू आती है, बहुत से लोग कहते हैं कि इसको खाने से पेट दर्द में आराम मिलता है, या फिर गैस बन जाती है तो उसमें खाने में इसको यूज करें तो काफी मिलता है, बहुत हद तक ये बाते सही भी हैं, लेकिन इसकी सुगन के कारण हिसे लोग मेडिसनल प्रांट मानते हैं, जो उनकी पेट की समस्याओं को दूर करता है, इसके अलावा भी इसमें और आसदी गुण होते हैं, और अगर हम बात करें साउथ इंदियन स्टेट की त इसे औरिगैनों के रूप में यूज करते हैं, वैसे तो इसका पेष्ट भी बनता है, आप इसको ड्राई करके भी रख सकते हैं, बहुत सारी चीजों में इसको यूज करते हैं, बहुत से जगह पर कॉमन पौधे होते हैं, जो उसी स्टेट में यूज किया जाते हैं, जैस सुरू कर दिया और अपनी सुविधा के अनुसारी से अजवाइन का पौदा ही मानने लगे लेकिन फ्रेंड्स इसका असली नाम करपूर वल्ली ही है और ये मेडिसनल प्लांट ही है लेकिन इसकी असली दवा कफ और खासी के लिए बनाई जाती है बैसिकली बच्चों के ये ही मेडिसनल प्लांट है आयूरवेदा में इसे बच्चों की कफ और खासी के लिए यूज किया जाता है और इस मैं बता दूँ इसे बहुत ही आसानी से आप कटिंग से लगा सकती है बहुत ज़्यादा केर नहीं करनी पड़ती है सर्दियों के मौसम में इसमें फ्लाव मिट्टी में थोड़ी सी खाद मिला लीजे उसके बाद आपको कोई भी खाद देने की जरुरत नहीं पड़ेगी आप होमेड लिकुट फर्टिलाइजर वगरा इसको देते रहेंगे ये ऐसे ही ग्रो होता रहेगा इसके कटिंग आप किसी भी मौसम में लगाईए ये चल जाती है ये मैंने दो कटिंग अभी लगाई हुई है और इसके लिए पॉट आप छोटा बड़ा जैसा भी चाहें वैसा रख सकते हैं और इसमें इंसेक्ट बहुत कम ही अटेक करते हैं तो इसमें पेस्टिसाइट यूज़ करने की जोयत नहीं पड़ती है अगर कोई इंस करिए उसको आप खाने में यूज़ करते हैं तो आप केमिकल वाला पिस्टिसाइट मत यूज़ करिए जैसा कि मैंने बताया था कि इसकी पत्यां मोटी हैं तो इसमें पानी बगरा ज्यादा देने की जरत नहीं है जब इसकी उपरी लेयर सूख जाए तो आप इसमें थोड पूरी सच्चाई जिसके बारे में मैंने पूरा डीटेल से आपको बता दिया इसकी केर भी बता दिया आपको कैसे करनी है कहां कहां इसको यूस करते हैं अगर इसमें से कुछ भी आपको पसंद आया हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले अभी के इतना ही थैंक यू